Hey guys, welcome to Source Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करेंगे वीज एंड आइज की, जो कि यहाँ पे Highlights है। इस बार की जो Economic Survey है 2021 और 22 की, इसकी Highlights हम लोग देखने वाले हैं। ओके, अब देखिए कुछ दिन के बाद यहाँ पे Economic Survey की समरी आ जाएगी, तो फिर मैं उससे भी डिस्कस करूँगी। अभी क्या है कि Economic Survey के आपका दो वॉल्यूम देखने को मिलेगा, वॉल्यूम फर्स्ट और वॉल्यूम सेकेंड। अगर आप लोग को इसको पढ़ना है तो आप लोग पढ़ सकते हो, इसकी पीडीएफ आपको, अ, telegram channel पे भी मैं शेयर कर दूँगी, साथ ही साथ आप लोग गूगल पे भी डाउनलोड कर सकते हो। तो दोनों अगर पीडीएफ पढ़ना चाहते हो तो ये थोड़ी सी लेंदी हो जाएगी, बट आप लोग पढ़ सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आप लोग समरी का कुछ दिन वेट कर सकते हो तो कर, कर लीजिए, क्योंकि मैं इसकी समरी लेकर आऊँगी। समरी में क्या होता है कि पूरे क्रक्स होते हैं जो कि हमारे प्रीलिम्स में और मेंस में जो आप आंसर राइटिंग करते हो उत-, उतने के लिए काफ़ी होते हैं, मोर देन सफिशियंट होते हैं। तो दो वॉल्यूम पढ़ना बहुत ही टाइम टेकन होगा और दो वॉल्यूम पढ़ने से जितना टाइम लगेगा, जितना इनपुट आप दोगे उतना आउटपुट होता नहीं है। तो बेटर है, एक स्मार्ट स्ट्रैटेजी है कि समरी या जिस्ट कोई फॉलो कर लीजिए आप लोग। ओके, तो पहले तो Highlights देख लीजिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि Economic Survey में होता क्या है और इस बार Economic Survey में क्या-क्या डेटा आपका निकल कर आया। तो इंट्रोडक्शन है, यानी कि बेसिकली आप समझो कि what is Economic Survey. Economic Survey एक ऑफिशियल रिपोर्ट होता है, रिपोर्ट कार्ड है ये कि हमारे देश की इकॉनमी कैसे रही है। अब हमारे देश की इकॉनमी कैसे रही है ये हम लोग लास्ट ईयर की देखते हैं। It means कि 2021 और 2022 जो साल बीत गया है ना, एक साल जो बीत गया है उसका हम लोग देखते हैं कि कैसा रिपोर्ट रहा। ठीक है, रिपोर्ट कार्ड कैसा होता है, उसमें आपके पूरी तरीके से एक रिजल्ट होता है कि आपने क्या-क्या काम किया। उसी तरीके से सरकार की भी यहाँ पे रिजल्ट है कि उन्होंने लास्ट ईयर जो है बजट के अकॉर्डिंग कितना यहाँ पे काम हुआ है, तो उसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। और ये आप लोग देखो कि जो पार्लियामेंट में इसको प्रस्तुत किया जाता है वो हमारे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा किया जाता है, लेकिन जिस दिन यूनियन बजट हमारा प्रेजेंट होता है उसके एक दिन पहले पहले Economic Survey हम लोग देख लेते हैं। तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी आप देखो कि हर साल अब क्या होता है कि Economic Survey को यहाँ पे लाया जाता है, जिससे आप पहले ये समझो कि लास्ट ईयर हमारे देश में क्या-क्या हुआ इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद फर्स्ट ऑफ फेब को आप देखो कि बजट प्रस्तुत किया जाता है। It means कि अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि आगे आने वाले एक साल में सरकार की क्या-क्या योजनाएं हैं। ओके, तो ये होती है और इसको प्रिपेयर किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आते हैं। और गाइडेंस किसके गाइडेंस में इसको प्रिपेयर किया जाता है, तो ये है चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र। ओके, एक एक पॉइंट यहाँ पे क्लियर होना चाहिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। जो Economic Survey की थीम है वो यहाँ पे आर्ट और साइंस ऑफ पॉलिसी मेकिंग से ये आपका रिलेटेड होता है और under the condition of extreme uncertainties. तो मेनली आप देखो जितनी भी योजनाएं, अ, योजना जो है और स्कीम्स वगैरह सरकार के द्वारा बनाई जाती है, वो मे-, मेनली यहाँ पे ध्यान रखा जाता है कि जो हमारे देश की वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ है उनके लिए यहाँ पे हो सके एक्सट्रीम अनसर्टेनिटीज़ के कंडीशंस में यहाँ पे आप देखो कि पॉलिसी मेकिंग्स वगैरह होते हैं, वो भी एक आर्ट और साइंस है हमारा Economic Survey. यहाँ पे क्या होता है कि एक ऑल्टरनेटिव मोड है, पॉलिसी मेकिंग को एक ऑल्टरनेटिव मोड यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है।
ट्रेडिशनल वाटरफॉल अप्रोच से अगर हम लोग देखें, जो अप फ्रंट एनालिसिस होती है कि इश्यूज़ क्या क्या है, इसको बेटर तरीके से एनालाइज किया जाए, उसके एनालिसिस के बेसिस पे फिर एक डिटेल प्लानिंग तैयार किया जाए और फाइनली यहाँ पे उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो ये सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं कि किसी भी एक स्कीम के पीछे होता है। Economic Survey में आप देखो कि यहाँ पे दो वॉल्यूम फॉर्मेट से शिफ्ट हो चुका है, क्योंकि आप देखो कि एक सिंगल, अ, सिंगल वॉल्यूम और साथ ही साथ एक सेपरेट वॉल्यूम होता है जिसमें कि स्टैटिस्टिकल टेबल्स होते हैं। पहले दो वॉल्यूम आता था बट अभी भी दो वॉल्यूम आता है। पहले दो वॉल्यूम जो आते थे उसमें फर्स्ट पार्ट मेनली यहाँ पे पूरे ब्रॉडर इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे वो फोकस होता था। सेकंड पार्ट में क्या है कि एक बेसिक एनालिसिस होती थी डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर का। बट अब क्या है कि रिसेंट ईयर्स में भी आपको दो वॉल्यूम देखने को मिलता है, बट एक उसमें क्या है ना कि एक वॉल्यूम में आपका पूरा डिटेल होता है और जो अलग से एक वॉल्यूम होता है उसमें सिर्फ स्टैटिस्टिकल डेटाज होते हैं, टेबल्स वगैरह होते हैं, है कि नहीं। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि ट्रेडिशनली यहाँ पे सेक्टोरल चैप्टर्स को कवर किया जाता है और इस साल जो है यहाँ पे सर्वे में आप देखो एक न्यू चैप्टर है जिसमें कि डेमोन्स्ट्रेट किया जाएगा कि कैसे हम लोग जो है सैटेलाइट वगैरह का यूज़ कर रहे हैं, जियो स्पेशल इमेजेस का यूज़ कर रहे हैं, जिससे कि बहुत सारे इकोनॉमिक फेनोमेना देखने को मिल रहा है। For example urbanisation, infrastructure, environmental development, impact और साथ ही यहाँ पे फार्मिंग प्रैक्टिसेस। तो इस तरीके के डिफरेंट डिफरेंट आप देखो कि इकोनॉमिक जो फेनोमेना है उसको हम लोग अलग-अलग तरीके से देखते हैं। उसमें सैटेलाइट का कैसे यूज़ हो रहा है, जियो स्पेशल इमेजेस को हम लोग यहाँ पे टैकल करते हैं। तो इस तरीके से हमारा पूरा Economic Survey तैयार होता है। अब एक एक करके देखते हैं कि टोटल जितने भी चैप्टर्स हैं ना उनके बारे में एक क्रक्स पॉइंट है। जैसे कि स्टेट ऑफ द इकॉनमी है फर्स्ट चैप्टर। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंडियन इकॉनमी जो है हमारे 2021 और 22 में ये रियल टाइम में अगर देखें तो 9.2 से ये एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि ग्रो हुआ है और फर्स्ट एडवांस एस्टिमेट है ये। साथ ही साथ अगर आप देखो कि इससे लास्ट ईयर जो है 7.3 से ये कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था, क्योंकि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक था जिसके कारण आप देखो कि लॉकडाउन लगा था, हमारी इकॉनमिक ग्रोथ जो है उसकी वॉट लग चुकी थी, नेगेटिव में चला गया था, लेकिन धीरे धीरे ये पॉजिटिव हुआ, 7.3 हुआ। It means कि हम लोग वी शेप रिकवरी किए। जितने फास्ट तरीके से हम लोग की इकॉनमिक डाउन हुई थी उसी तरीके से हम लोग की इकॉनमी जो है वो अप भी हुई है। तो इस साल अब लास्ट ईयर के हिसाब से ये बताया जा रहा है कि कितना यहाँ पे हमारा यहाँ पे ग्रोथ हुआ है, तो 9.2% हुआ है। जीडीपी भी यहाँ पे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 8 से 8.5% तक रियल टर्म्स में ये अब नेक्स्ट ईयर आप देखो कि ग्रो करेगा। चैलेंज क्या है इकॉनमी में? रिपीटेड वेव्स देखने को मिल रहा है इन्फेक्शन का। आप देखो फर्स्ट वेव, सेकंड वेव, अभी थर्ड वेव है, तो इसके कारण बहुत प्रॉब्लम हो रही है, सप्लाई और चेन डिसरप्शंस हो रहे हैं, डिमांड और सप्लाई भी आपका मिसमैच होते जा रहा है। साथ ही मोर रिसेंटली अगर हम लोग देखें तो इन्फ्लेशन भी यहाँ पे पर्टिकुलरली चैलेंजिंग टाइम्स दिखा है, यानी कि जो इन्फ्लेशन है, मार्केट में जो महँगाई है, इसमें भी बहुत सारे चैलेंजेस निकल कर आए हैं। तो ये भी बात है, आप देखो कि कभी डिमांड बढ़ जा रही है, सप्लाई कम हो जा रही है, कभी, कभी हमारी डिमांड कम हो जा रही है तो सप्लाई बढ़ जा रही है, ये एक मिसमैच हो रहा है। और जिस तरीके से लगातार वेव्स आते जा रहे हैं तो लॉकडाउन लग रहा है, कुछ रेस्ट्रिक्शंस लग रहे हैं जिसमें कि हमारी यहाँ पे इकॉनमी के पॉइंट ऑफ व्यू से चैलेंजेस निकल कर आ रहे हैं। अब यहाँ पे इकोनॉमिक इम्पैक्ट अगर हम लोग सेकेंड वेव का देखें तो इसके रिस्पॉन्स में बताया जा रहा है कि इमीडिएट रिस्पॉन्स जो है वो यहाँ पे लिया गया था सेफ्टी नेट्स के हिसाब से।
यानी कि जो वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ को जितनी प्रॉब्लम होती है, हमारे बिजनेस सेक्टर में जितनी प्रॉब्लम हो रही है, इसमें जितना इम्पैक्ट हुआ है उसके लिए एक सेफ्टी नेट्स लेकर चला गया था। सिग्निफिकेंट इंक्रीज़ हुई हमारी कैपिटल एक्सपेंडिचर में, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में आप देखो, क्योंकि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही पुअर थी जिस हिसाब से फर्स्ट वेव में पता चला। सेकेंड वेव में भी हमें पता चला कि जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत पुअर है, क्योंकि हमारे यहाँ आप देखो कि मेडिसिन की कमी है, हमारे यहाँ ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी थी, काफ़ी तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिली, बेड नहीं है, नर्सेज नहीं है, स्टाफ्स नहीं है, बहुत तरीके के इक्विपमेंट्स नहीं है, फैसिलिटीज़ नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो है जो हमारे देश में जितनी लूप होल्स है वो सब निकल कर आया। तो इससे आप देखो कि यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ा है, साथ ही फ्लेक्सिबल और मल्टी लेयर्ड अप्रोच लिया गया है। अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो हर एक फील्ड में उसमें आप देखो कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक मल्टी लेयर्ड अप्रोच लिया गया है। साथ ही इसमें आप देखो कि जीएसटी कलेक्शन है, जो कि हर बार ये बताया जाता है कि हमारा जीएसटी कलेक्शन बहुत ज़्यादा हुआ है, पावर कंजप्शंस हो गया, तो ये सारी चीज़ों पे भी ध्यान दिया गया है। मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर अगर हम लोग देख लें तो सबसे पहले प्राइमरी सेक्टर, it means कि हमारा जो एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर है, तो इस सेक्टर में लिस्ट इम्पैक्ट हुए, यानी कि पेंडेमिक से हमारा आप देखो कि सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे ग्रसित हुआ था वो सर्विस सेक्टर हुआ था, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सब बंद हो गए थे। बट हमारी एग्रीकल्चर सेक्टर जिस तरीके से खेती चल रही थी उसी तरीके से चलते रहा और इसमें सबसे कम इम्पैक्ट देखने को मिला। और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 3.9% से यहाँ पे ग्रो किया है। It means कि प्रीवियस ईयर में 3.6% था, लेकिन फिर भी आप देखो कि पेंडेमिक के होते हुए भी 2021 और 2022 में 3.9% से ये ग्रो हुआ है। इंडस्ट्रीज़ में देखें तो यहाँ पे आप देखो माइनिंग और कंस्ट्रक्शन है, तो ये सेक्टर में भी यहाँ पे एस्टिमेट लाया गया है कि यहाँ पे इस साल यानी कि लास्ट ईयर जो बीता है 11.8% है, जो कि इससे प्रीवियस ईयर में आप देखो 7% था, क्योंकि उससे प्रीवियस ईयर सेकंड वेव आया था, फर्स्ट वेव आया था, तो हमारी इकॉनमी की हालत ख़राब हो चुकी थी। धीरे धीरे हम लोग यहाँ पे रिवाइव कर रहे हैं, तो इससे हमारी ग्रोथ जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज़ हुई है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। सर्विस सेक्टर देखिए हमारा टर्शरी सेक्टर, तो ये सेक्टर सबसे ज़्यादा हिट हुआ है और ये एस्टिमेट लगाया गया है कि 8.2% से ये हमारा यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है। लास्ट ईयर 8.4% था, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको डिक्रीज़ देखने को मिला है। ग्रॉस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन अगर हम लोग देखें जी एफ सी एफ, तो इसमें क्या है कि ये एक्सीड किया है जो प्री पेंडेमिक लेवल्स है, और फिर हम लोग यहाँ पे पब्लिक एक्सपेंडिचर यहाँ पे हमारा बढ़ा है इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर। बैलेंस ऑफ पेमेंट है, बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारा आज भी सरप्लस में है, वो भी लास्ट टू ईयर से। यहाँ पे आरबीआई के द्वारा अलाउ किया गया है कि जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है उसको हम लोग और एकुमुलेट करें। It means कि आज आप देखो कि इंडिया है जो कि टॉप में है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, यानी कि हमारे यहाँ फॉरेक्स जो है आज के डेट में बहुत ज़्यादा है। अब इस चीज़ को समझिए आपकी बैलेंस ऑफ पेमेंट होता क्या है। देखिए बैलेंस ऑफ पेमेंट में दो तरीके के अकाउंट होते हैं, एक करंट अकाउंट होता है, एक कैपिटल अकाउंट होता है। करंट अकाउंट में हम लोग क्या देखते हैं कि कितना ट्रेड हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज में, प्राइमरी इनकम कितना निकल कर आ रहा है। It means कि आप देखो कि एम्प्लॉयमेंट से लोगों को कितना इनकम मिल रहा है या फिर इन्वेस्टमेंट करने से कितना मनी निकल कर आ रहा है।
सर्विस इनकम अगर सॉरी सेकेंडरी इनकम अगर हम लोग देखें तो हाउस होल्ड में कितनी इनकम है या फिर यहाँ पे ट्रांसफ़र करने से कितनी इनकम कंट्रीज़ को निकल कर आ रही है। तो करंट अकाउंट है, यानी कि आज के डेट में जो है करंट अकाउंट में किस तरीके से काम हो रहा है। कैपिटल अकाउंट कहने का मतलब है कि एक फाइनेंशियल अकाउंट हो जाता है। It means कि यहाँ पे कैपिटल बनते हैं, कैपिटल ट्रांसफ़र हो रहा है कितना, या फिर कोई भी नॉन प्रोड्यूस्ड या नॉन फाइनेंशियल एसेट को कितना सेल और परचेज किया जा रहा है। ट्रांजैक्शन जिसमें कि आप देखो कि ओनरशिप यहाँ पे चेंज हो रहे हैं, it means कि हमारे देश दूसरे देश के बीच में यहाँ पे इस तरीके का काम हो रहा है। तो मेनली यहाँ पे आप देखो कि जिससे कैपिटल आपका अर्जित होता है, कैपिटल आपका बनता है, तो वो कैपिटल अकाउंट में जाता है। करंट अकाउंट मतलब है कि शॉर्ट टर्म में यानी कि कितने खर्चे हो रहे हैं, और कैपिटल अकाउंट में जो लॉन्ग टर्म के लिए होता है। तो ये बैलेंस ऑफ पेमेंट है जो कि हमारा सरप्लस में है। It means कि हमारे यहाँ फॉरेक्स रिजर्व्स जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुकी है। साथ ही यहाँ पे कैपिटल मार्केट में देखें तो ये भी बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, एक्सेप्शनली यहाँ पे वेल काम हो रहा है। साथ ही यहाँ पे रिकॉर्ड मोबिलाइजेशन हो रही है रिस्क कैपिटल जितने भी हमारे इंडियन कंपनीज है उसमें आप देख रहे हो कि काफ़ी रिस्क निकल कर आ रहा है, तो यहाँ पे अलाउ किया गया है कि मोबिलाइजेशन को रिकॉर्ड करना है। बैंकिंग सिस्टम देखें तो ये भी कैपिटलाइज किया गया है और नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जो है वो भी यहाँ पे बेसिकली आप देखो धीरे धीरे डिक्लाइन हो रही है। नॉन परफॉर्मिंग एसेट कहने का मतलब है कि यहाँ पे ऐसी एसेट जो कि परफॉर्म नहीं कर पा रही है, it means कि बैंकों का ऐसा लोन जो कि टाइम पे वापस नहीं आ पा रहा है या फिर वापस ही नहीं आ पा रहा है। तो इससे क्या होता है कि अल्टीमेटली लॉस किसको झेलना पड़ता है, हमारे बैंकों को। बैंकों को इतना ज़्यादा घाटा हो रहा है कि आज के डेट में आप देखो कि बैंक मर्ज करने की बात आ रही है या फिर बैंकों को प्राइवेटाइज करने की बात आ रही है। तो ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की जो रेशियो है वो बढ़ती ही जा रही है। इन्फ्लेशन की बात करें तो इन्फ्लेशन आप देखो कि आज के डेट में एक ग्लोबल इशू बन चुका है। इन्फ्लेशन में भी आप देखो कि दो तरीके के इंडेक्स होते हैं, सीपीआई हो गया और डब्ल्यूपीआई हो गया, ठीक है। तो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन हमेशा यूपीएससी में देखने को मिलता है। सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जिसमें कि 5.6% है। होलसेल प्राइस इंडेक्स की बात हम लोग करें तो यहाँ पे ये आप देखो कि डबल डिजिट में ये रन कर रहा है, यानी कि आज के डेट में ये डबल डिजिट है। वैक्सीनेशन की बात करें तो वैक्सीनेशन से अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो हमारे इकॉनमी को ओपन करने के लिए ये एक क्रिटिकल स्टेज था। जब वैक्सीनेशन स्टार्ट हुई, इसलिए आप देखो कि थर्ड फेज़ में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई क्योंकि ऑलमोस्ट हमारे यहाँ मोर देन 50% लोग जो है वो वैक्सीनेटेड है, तो इम्यून सिस्टम कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग हो गया, इसलिए ओमिक्रॉन से आप देखो कि ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा है। Over the course of year अगर देखें तो इंडिया में 157 करोड़ डोजेज जो है वो डिलीवर किया गया है, जिसमें कि 91 करोड़ पीपल्स जो है वो एटलीस्ट वन डोज ले चुके हैं और 66 करोड़ लोग जो है दोनों डोज ले चुके हैं। I hope कि आप लोग की भी दोनों डोज कंप्लीट हो चुकी होगी। अब बूस्टर डोज की बात हो रही है तो आप लोग उस हिसाब से काम कीजिए, फाइन। अब सेकंड चैप्टर में आते हैं जो कि फिस्कल डेवलपमेंट। तो इसमें अगर हम लोग देख लें हमारे इकॉनमी को लेकर जो कि करंट फाइनेंशियल ईयर में, तो रेवेन्यू रिसिप्ट जो हमारा इस बार सेंट्रल गवर्नमेंट का हुआ है अप्रैल से लेकर नवंबर 2021 का, तो ये इंक्रीज़ हुई है, यानी कि सरकार के पास जो रेवेन्यू है वो यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है 67.2% से, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2021 की जो यहाँ पे आपका 1 और 2022 का जो बजट एस्टिमेट होगा इससे ये इंक्रीज़ होके यहाँ पे 99.6% हो चुका है।
ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू अगर हम लोग इस पीरियड में देखें तो ये भी आपका 50 परसेंट से यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है, जो कि बेटर है। सरकार के पास अगर रेवेन्यू आते हैं तो फिर यहाँ पे कंडीशन बेटर हो जाती है। ग्रॉस मंथली अगर जीएसटी कलेक्शन देखें तो वन लाख करोड़ तक का ये मार्क जो है वो यहाँ पे क्रॉस हो चुका है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि हर बार जो है वो जीएसटी कलेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा सरकार के पास हो रही है। अप्रैल से लेकर नवंबर 2021 तक देखें तो कैपेक्स जो है वो भी वो भी यहाँ पे 13.5 परसेंट से बढ़ चुका है और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे ध्यान किस पे दिया जा रहा है तो ये है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इंटेंसिव सेक्टर पे। तो ये बातें रही। It means कि कैपिटल एक्सपेंडिचर यहाँ पे बढ़ रहा है, सरकार के द्वारा यहाँ पे खर्चे बहुत ज़्यादा किए जा रहे हैं। एक्सपेंडिचर पॉलिसी अगर हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट का देखें तो ये भी स्ट्रॉन्ग एम्फेसाइज कर रहा है हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर को लेकर कि कितना ज़्यादा हम लोग यहाँ पे खर्चे कर रहे हैं। अगर हम लोग बोरोविंग देखें तो ये भी इन्हेंस हुआ है कोविड नाइन्टीन को देखते हुए कि हमने बोरो किया है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो डेट है, यानी कि जितना कर्ज है, वो जीडीपी का यहाँ पे 49 परसेंट तक का है और इससे पहले बार कितना था तो 59 परसेंट था। It means कि थोड़ी बहुत हमारे यहाँ पे जो कर्ज है बोरोविंग के कारण वो यहाँ पे कम हुई है। ओके, अब यहाँ पे कुछ मैप ऐसे भी देख लीजिए। ट्रेंड जो कि सेंटर का डेट यहाँ पे बताया जा रहा है जीडीपी रेशियो से, तो ये चीज़ें आप देख सकते हो कि 2019-20 में ये आपका 49 परसेंट था, लेकिन अब यहाँ पे इस साल जो है वो 59 परसेंट हो चुका है। तो डेट हमारा बढ़ चुका है क्योंकि हम लोग लगातार जो है बोरो कर रहे हैं, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोविंग भी हो रहा है, इंटरनल बोरोविंग भी हो रहा है, तो इसके कारण सरकार के ऊपर डेट की जो रेशियो है वो बढ़ चुकी है। ओके, तो ये चीज़ आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो कि 49 परसेंट था, लेकिन अब यहाँ पे 59 परसेंट हो चुका है। तो शायद मैं यहाँ पे थोड़ा सा अपोजिट बोल दी थी। ये चीज़ें हैं कि लगातार जो है हमारे यहाँ पे डेट बढ़ते जा रही है। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि फिस्कल डेफिसिट क्या है और प्राइमरी डेफिसिट क्या है। तो फिस्कल डेफिसिट कहने का मतलब है कि सरकार की एक्सपेंडिचर कितनी हो रही है। अगर एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रही है तो एक्सपेंडिचर माइनस यहाँ पे हमारा क्या होता है, सॉरी यहाँ पे रेवेन्यू माइनस एक्सपेंडिचर होता है। लेकिन अगर आप देखो कि रेवेन्यू घट गई है और एक्सपेंडिचर बढ़ गई है तो it means कि यहाँ पे सरकार की जो फिस्कल मैनेजमेंट है वो यहाँ पे डेफिसिट पे चल रही है, घाटे पे चल रही है। घाटे पे तब चलेगी जब यहाँ पे सरकार के पास पैसे कम होंगे और खर्च ज़्यादा कर रही है। ठीक है, तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे अप्रैल 2019 का बताया जा रहा है 8.1 परसेंट है, अप्रैल नवंबर से 2020 का यहाँ पे 10.8 परसेंट है और यहाँ पे 7 परसेंट हुआ है कब का, तो अप्रैल नवंबर में 2021 में। तो फिस्कल डेफिसिट हमारी कम हुई है। प्राइमरी डेफिसिट की बात करें तो ये भी हमारी कम हुई है जो कि 2.4 परसेंट है एज़ कंपेरिजन टू यहाँ पे लास्ट ईयर 6.9 परसेंट है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये भी एज ए परसेंटेज बताया जा रहा है, तो यहाँ पे 2019 का 114 है, 2020 का 135 है और यहाँ पे 2021 का 46 परसेंट है। तो हमारे यहाँ फिस्कल डेफिसिट बहुत ही ज़्यादा हद तक यहाँ पे डाउन हो रहा है। चैप्टर थर्ड देखते हैं जो कि है एक्सटर्नल सेक्टर। अब एक्सटर्नल सेक्टर पर ध्यान देते हैं कि एक्सटर्नल ट्रेड जो है वो स्ट्रांगली रिकवर किया गया, यानी कि बाहरी रूप में जो हम लोग व्यापार करते हैं तो वो हमारा रिकवर हो चुका है पेंडेमिक के कारण, पेंडेमिक के बाद। और साथ ही साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जैसे कि एक वॉलेटिलिटी देखने को मिला, यानी कि यहाँ पे फिक्स नहीं था, ग्लोबल कमोडिटी प्राइस हो गई या फिर यहाँ पे फ्रेट कॉस्ट जो है यानी कि मालगाड़ियों की जो यहाँ पे कॉस्ट है वो बढ़ गई है, और साथ ही फ्रेश रिसर्जेंस हो रही है कोविड नाइन्टीन का न्यू न्यू वेरिएंट के कारण। आप देखो कि फिर से इसकी प्रकोप जो है और वेव जो है वो निकलते आ रही है। मर्केंटाइज एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देखो कि इस कोविड नाइन्टीन के कारण जो है टूरिज्म बहुत घटे। टूरिज्म घटता है तो उस देश की सरकार, उस राज्य की सरकार को रेवेन्यू जनरेट करने में बहुत मुश्किल होती है। तो एक सिग्निफिकेंट पिकअप देखने को मिला है नेट सर्विस में, जो कि यहाँ पे अप्रैल से लेकर दिसंबर 2021 में ये देखने को मिला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर बिजनेस अर्निंग ये सारी हुई है और बोथ रिसिप्ट और पेमेंट जो है ना वो प्री पेंडेमिक लेवल से यहाँ पे क्रॉस हो चुका है। तो it means कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट अगर मर्केंडाइज देखें तो वो भी यहाँ पे जो है अब धीरे धीरे लाइन अप हो रहा है। बैलेंस ऑफ पेमेंट अगर देखें तो इंडिया का जो करंट अकाउंट बैलेंस है वो यहाँ पे डेफिसिट जितना था वो जीडीपी का 0.2% हो चुका है। तो इससे भी आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ पे जो है आ, ये तो करंट अकाउंट डेफिसिट में यहाँ पे करंट अकाउंट बैलेंस में डेफिसिट देखने को मिल रहा है 0.2% जो कि हमारा जीडीपी का है। ओके, अब ये जीडीपी क्या होता है, इसे हम लोग कहते हैं gross domestic product. It means कि एक साल के अंदर, एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर किसी भी देश की टेरिटरी के अंदर total production of goods and services कितनी हुई है उसकी समेशन को हम लोग जीडीपी कहते हैं। अब ओवरऑल आप यहाँ पे देख सकते हो बैलेंस ऑफ पेमेंट जो कि बैलेंस और फॉरेक्स रिजर्व्स कितनी हुई है। तो यहाँ पे हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो बैलेंस है उसमें सरप्लस देखने को मिला है। रेड वाली कैपिटल अकाउंट है और ब्लू वाली यहाँ पे करेंट अकाउंट है। तो कैपिटल अकाउंट आप देख सकते हो कि यहाँ पे 31% तक है और यहाँ पे जो हमारा करेंट अकाउंट है ये भी आप देख सकते हो कि थोड़ी बहुत यहाँ पे डेफिसिट में रही है हमारी करंट अकाउंट, ठीक है, जो कि अभी हम लोग पढ़े कि ये घाटे में रही है लेकिन कैपिटल अकाउंट हमारा सरप्लस हुआ है। फॉरेक्स रिजर्व्स और इंपोर्ट कवर अगर हम लोग देखें तो फॉरेक्स रिजर्व्स हमारा लगातार यहाँ पे बढ़ते ही गया है और इस हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है, घट रहा बढ़ रहा है, बट हमारा अभी तक आप देखो कि बेटर तरीके से ही बढ़ते ही जा रहा है। इंडिया का एक्सटर्नल डेट अगर हम लोग देखें तो बाहरी रूप से हम लोग यहाँ पे जो बोरो करते हैं उससे हमारा बहुत ज़्यादा डेट है, कर्ज है 593 बिलियन तक का है यहाँ पे। कैपिटल फ्लोज की अगर हम लोग बात करें तो कैपिटल फ्लोज जो कि यहाँ पे सफिशिएंट था हमारे आज के डेट में जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उसको फाइनेंस करने के लिए, इससे हमारा ओवरऑल जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो सरप्लस देखने को मिला 63 बिलियन तक का। ओके, और इससे जो है हमारा फॉरेक्स एक्सचेंज रिजर्व्स भी जो है हमारी जो माइलस्टोन थी 600 बिलियन डॉलर का वो भी यहाँ पे हमारा क्रॉस हो चुका है। तो अब तक का सबसे ज़्यादा है, यानी कि अभी हम लोग जो है fourth largest forex reserves holder बन चुके हैं पूरे वर्ल्ड में। और ये किसके बाद है, तो चाइना, जापान एंड स्विट्जरलैंड। तो ये चारों कंट्री याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम लोग चौथे नंबर पे आ चुके हैं पूरे फॉरेक्स रिजर्व्स के। It means कि जो फॉरेन कंट्री की जो करेंसी होती है जैसे डॉलर है, यूरो है, येन है, तो उसकी रिजर्व्स हमारे देश में है। तो चाइना, जापान और स्विट्जरलैंड है, फोर्थ नंबर पे हम लोग हैं। अब आते हैं फोर्थ चैप्टर में जो कि है monetary management and financial information sorry intermediation. तो यहाँ पे आरबीआई के द्वारा काफ़ी सरप्लस लिक्विडिटी जो है वो मेंटेन किया गया है बैंकिंग सिस्टम में, जिससे कि यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है।
आरबीआई आप देखो कि यहाँ पे रीबैलेंसिंग लिक्विडिटी में काफ़ी इंगेज रहते हैं कि बेटर तरीके से जो है एटलीस्ट पैसे रहने चाहिए। तो आरबीआई के पास जब भी यहाँ पे सरप्लस होता है तो आरबीआई इसको ट्रांसफ़र कर देती है सरकार के पास या फिर बैंकों में भी इसको इन्फ्यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे fixed rate reserve repo rate है, जिसमें कि आप देखो कि ये लैफ के अंदर है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, जो कि एक market based reserve repo auction होता है, जैसे कि यहाँ पे वेरिएबिलिटी रेट रेपो और रिजर्व रेपो है। तो ये सारी चीज़ें कि इस चीज़ों के द्वारा आप देखो कि यहाँ पे लिक्विडिटी को ये बैलेंस करते हैं। अब यहाँ पे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट समझिए लैफ के बारे में। लैफ जो कि है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, इसको हम लोग दो तरीके से देखते हैं। एक होता है रेपो रेट, सेकंड होती है रिवर्स रेपो रेट। तो चलिए एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझते हैं। सबसे पहले लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी समझिए कि ये होता क्या है। It means कि लिक्विडिटी एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे एक पॉलिसी टूल है, ठीक है, जो कि आरबीआई इसको यूज़ करती है कि कैसे यहाँ पे लिक्विडिटी को मैनेज किया जाए। लिक्विडिटी यहाँ पे एडजस्टमेंट जो फैसिलिटी है इसको 2000 में लाया गया था और यहाँ पे डेली यानी कि इसको ओवरनाइट बेसिस पे इसको डेली कंडक्ट किया जाता है। इससे क्या होता है ना कि बैंक जो है अपनी डेली लिक्विडिटी जो मिसमैच होती है, कभी आप देखो कि डिपॉजिट ज़्यादा होता है, बैंकों के द्वारा लोन ज़्यादा दे दिया गया, डिपॉजिट कम हो गए, तो बैंकों में भी जो पैसे की मिसमैच होती है उसको यहाँ पे कम किया जाता है। अब यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के थ्रू जो है यहाँ पे बैंकों की लिक्विडिटी को मैनेज किया जाता है। रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट वो रेट होता है जिससे कि बैंक आरबीआई से बोरो करती है, ठीक है। आरबीआई से जब बोरो करती है तो जिस रेट पे बोरो करती है उसको आप लोग रेपो रेट कहते हैं। अब इसी का जस्ट अपोजिट आपका रिवर्स रेपो रेट हो जाएगा। It means कि यहाँ पे जब आरबीआई बोरो करती है बैंकों से, यानी कि वापस से जब बैंक आरबीआई को देते हैं तो इस समय हम लोग कहते हैं कि ये रिवर्स रेपो रेट है। अब यहाँ पे आप एक डायग्राम के थ्रू समझिए, रेपो रेट क्या होता है कि जब यहाँ पे बैंक जो है बोरो करती है आरबीआई से, यानी कि यहाँ पे लिक्विडिटी कहाँ जा रहा है तो आरबीआई से जा रहा है बैंक है, क्योंकि बैंक बोरो कर रही है, और यहाँ पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ कहाँ जा रहा है तो आरबीआई के पास। वही चीज़ें अपोजिट हो जाएगी कि अब यहाँ पे क्या होगा कि आरबीआई यहाँ पे बोरो करेगी, ठीक है, यानी कि बैंक लेंड कर रहे हैं आरबीआई को और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ किसके पास जा रहा है तो बैंकों के पास जा रहा है। ये एक रिवर्स प्रोसेस है, reverse repo rate is just opposite to the repo rate. Okay, तो रेपो रेट समझिए जिस रेट पे बैंक अगर आरबीआई से बोरो कर ले, क्योंकि बैंकों के पास मिसमैच हो रहा है तो बैंकों को बोरो करना होगा आरबीआई से कि कुछ पैसा दे दीजिए हमारी बैलेंस शीट यहाँ पे तैयार हो जाए, तो जिस रेट पे बोरो करती है उसे हम लोग रेपो रेट कहते हैं, और जिस रेट पे लेंड कर देती है आरबीआई को उसको हम लोग रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। बस ये एक दो पॉलिसी है जिसके थ्रू जो है यहाँ पे बैंकों का लैफ मैनेज होता है, यानी कि लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी यहाँ पे चलता है। साथ ही आप देखो कि आरबीआई भी बहुत सारे मेजर्स अपनाती है, जैसे कि जी सेक हो गया, यानी कि जी सैप आया था अभी, फिर स्पेशल यहाँ पे आप देखो कि लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन है, जिससे कि फर्दर यहाँ पे लिक्विडिटी हो सके। लैफ तो है ही repo rate, reverse repo rate, इसके अलावा भी आप देखो कि अगर बैंकों में मिसमैच देखने को मिलता है तो जी जी सेक एक्विजिशन प्रोग्राम है, यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है, तो इसको एक एक्वायर करने के लिए प्रोग्राम लाया गया है।
इकोनॉमिक शॉक अगर हम लोग पेंडेमिक का देखें तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम निकल कर आई किस, तो कमर्शियल बैंकिंग सिस्टम में। ग्रॉस एनपीए रेशियो जो है यहाँ पे शेड्यूल कमर्शियल बैंक का, तो वो थोड़ा कम हुआ है, यानी कि 17-18 में 11.2% था, वही 2021 में कहा जा रहा है कि 6.9% है। नेट जो नॉन यहाँ पे परफॉर्मिंग एसेट है ये भी आपका डिक्लाइन हुआ है रेशियो, तो बहुत बेटर है कि एनपीए के रेशियो यानी कि वैसे ही यहाँ पे एसेट बैंकों का जो कि बर्बाद हो चुका है, जो कि यहाँ पे परफॉर्म नहीं कर रहा है। Capital to risk weighted asset ratio अगर हम लोग देखें, it means कि बैंकों के पास कितना कैपिटल है और बैंक कितना रिस्क लेकर जो है अपने पास रख रही है। It means कि मान लीजिए किसी बैंक के पास सौ रुपीज़ है तो बैंक यहाँ पे दस रुपीज़ अपने पास रखेगी और नाइन्टी रुपीज़ जो है इसको यहाँ पे आप लोग देखो कि ये रिस्क के फॉर्म में निकाल देगी। It means कि नाइन्टी रुपीज़ ये अपने लोगों को बैंक के, के कस्टमर को लोन के फॉर्म में निकाल देगी और टेन रुपीज़ रखेंगे अपने बुरे वक्त में कि मान लो कि ये नब्बे रुपीज़ भी वापस नहीं आ पाता तो बैंकों के पास जीरो अमाउंट नहीं, बैंकों के पास कुछ अमाउंट होना चाहिए। ये सेम वैसे ही होता है कि जब आपके पास भी पैसे रहते हैं, मान लीजिए थाउजेंड रुपीज़ है, तो आप सोचोगे ही कि कहीं ना कहीं हंड्रेड रुपीज़ जो है आपके पास रिजर्व में रहे कि अगर आपकी तबीयत ख़राब हो जाए, कुछ इमरजेंसी आ जाए तो उसको आप लोग यूज़ कर सको। Same thing happen with the bank. Okay, तो capital to risk weighted asset ratio अगर यहाँ पे शेड्यूल कमर्शियल बैंक का देखें तो ये भी इंक्रीज़ हुआ है कि बैंकों के पास जितना रिस्क था कम होते गया और बैंकों के पास कैपिटल ज़्यादा होते गया। रिटर्न ऑन एसेट और return on equity for public sector banks देखें तो ये भी पॉजिटिव है कि रिटर्न भी आ रहा है, जितना एसेट है उसके ऊपर रिटर्न जो है इंटरेस्ट रेट के साथ अगर देखें तो ये बेटर तरीके से यहाँ पे बैंकों के पास आ रहा है। एक्सेप्शनल ईयर अगर कैपिटल मार्केट का देखें तो ये कहा जा रहा है कि 89,000 जो करोड़ है वो रेज्ड हुआ है 75 इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग से। आईपीओ क्या होता है? जब कोई भी कंपनी, जब कोई भी आप देखो कि बैंक कंपनी अपनी पहली शेयर जब पब्लिश करते हैं तो उसको हम लोग आईपीओ कहते हैं। अब आईपीओ इशू के द्वारा भी आप देखो कि यहाँ पे 89,000 करोड़ तक का रेज हुआ है। अब यहाँ पे देखें तो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन भी हमारे वहीं राइज इन यहाँ पे अगर इंश्योरेंस पेनिट्रेशन और इंश्योरेंस डेंसिटी की अगर हम लोग बात करें तो हमारे देश में आप देख सकते हो कि लाइफ इंश्योरेंस है जिसमें कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज़ देखने को मिला, लेकिन वहीं अगर नॉन लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो वहाँ पे हम लोग बहुत पीछे रह जाते हैं। 2020 में आप देख सकते हो कि जो डेंसिटी है लाइफ इंश्योरेंस का वो इंडिया में 59 डॉलर था, लेकिन वहीं अगर नॉन लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो 19 डॉलर था, जो कि हमारे ग्लोबल स्टैंडर्ड से बहुत कम है। It means कि लाइफ सेगमेंट का ये 360 डॉलर है और नॉन लाइफ सेगमेंट का ये 449 डॉलर है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे जो है नॉन लाइफ इंश्योरेंस में बहुत ही ज़्यादा पीछे है। इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड देखें, it means कि हमारे यहाँ ये 2016 का कोड भी आया था, तो इसके ऊपर कितना काम हुआ है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को देखते हुए जो इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी ऑर्डिनेंस है 2020 ये बनाया गया था, जिसमें कि ये कहा गया था कि जो यहाँ पे सी I R P है कॉर्पोरेट डेटर का, वो किसी भी डिफ़ॉल्ट का जो कि अराइज हो रहा है fifty twenty fifth of March twenty twenty तक, इसके बाद जो यहाँ पे आपका आ रहा है तो उसको सस्पेंड करना है। इनिशिएशन इसको सस्पेंड किया गया था। It means कि यहाँ पे जो ऑर्डिनेंस लाया गया, ये आपका तो है 2016 का कोड है, लेकिन ऑर्डिनेंस जो कि यहाँ पे अध्यादेश कहते हैं, तो ये प्रेसिडेंट को भी पावर है जो कि यहाँ पे आपका आर्टिकल 123 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के तहत है। वहीं अगर गवर्नर की बात करें तो उनको भी गवर्नर यहाँ पे ऑर्डिनेंस पारित करने का अधिकार है। जब हमारी मान लीजिए कि स्टेट में स्टेट लेजिस्लेचर की अगर एक हाउस भी अगर यहाँ पे सेशन में नहीं है तो इन इमरजेंसी गवर्न गवर्नर जो है वो यहाँ पे ऑर्डिनेंस पारित कर सकते हैं अंडर the article 213, इनको ये पावर है और वही सेम पावर यहाँ पे प्रेसिडेंट को सेंटर में है। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे लाया गया जिसमें कि ये कहा गया कि जो कॉर्पोरेट डेटर है ना उनका सी आर पी एफ को यहाँ पे सी I R P को यहाँ पे इसके इनिशिएशन को सस्पेंड कर देना है। फर्दर जो सस्पेंशन किया गया था कोड का वो यहाँ पे आपका थ्री मंथ्स के लिए यहाँ पे दो बार एक्सटेंड किया गया था, जिससे कि यहाँ पे फर्म्स को जो भी स्ट्रेस वगैरह में जा रहे हैं, बहुत सारी बिजनेस थी, बहुत सारी कंपनी थी, बहुत सारी फर्म्स थी जो कि नेगेटिव में जा रही थी पेंडेमिक के कारण, तो उनको यहाँ पे रिलीफ प्रोवाइड किया गया था।
तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि C I R P, it means कि ये है कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस होता है, प्रोसीजर है, जिसके थ्रू एक आप देख सकते हो कि एक रेजोल्यूशन मैकेनिज्म है जिसमें जो क्रेडिटर होते हैं ना उनके लिए जो कॉर्पोरेट डेटर होते हैं उनके क्रेडिटर को यहाँ पे रिजॉल्व किया जाता है, मतलब कि एक रेजोल्यूशन मैकेनिज्म है ये। अब यहाँ पे क्रेडिटर यहाँ पे कॉर्पोरेट डेटर होते कौन है, कोई कंपनी हो गए जिनका लॉस हो रहा है, कोई यहाँ पे आपका पार्टनरशिप फर्म हो गए उनका लॉस हो रहा है, उनके क्रेडिटर को लॉस हो रहा है, तो उनको रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पे आपका C R C I R P है। अब एक चीज़ आप समझाइए कि यहाँ पे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी के बीच में डिफरेंस क्या होता है, किसको हम लोग इंसॉल्वेंट कहेंगे और किसको हम लोग बैंकरप्ट कहेंगे। देखिए बेसिकली क्या होता है कि इंसॉल्वेंट कहने का मतलब है कि कोई इंडिविजुअल या कोई कंपनी जब उनकी कंडीशन इतनी ख़राब हो जाती है कि वो अपने डेट को भी रीपे नहीं कर सकते, it means कि उनका कोई ड्यूज़ है, कोई कर्ज है, तो उनको रिपे नहीं कर सकते, तो उनको हम लोग कह सकते हैं कि अब ऐसी कंपनी और ऐसी इंडिविजुअल इंसॉल्वेंट हो चुकी है। लेकिन बैंकरप्ट कब होंगे? बैंकरप्ट एक लीगल कॉन्सेप्ट है, जब यहाँ पे कोर्ट के द्वारा डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि हाँ जी ये एक इंडिविजुअल है या फिर कंपनी है जो कि अब यहाँ पे इस स्थिति पे नहीं है कि वो यहाँ पे अपने डिक्लेयर कर सके, यानी कि डेट को जो है वो क्लियर कर सके, इस कंडीशन में वो इंडिविजुअल और कंपनी नहीं है। तो ये डिफरेंस होता है बेसिकली। यहाँ पे बैंकरप्ट का जो है वो टैग दे दिया जाता है कोर्ट के द्वारा, फाइनली एक यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाता है। बट इंसॉल्वेंसी कहने का मतलब है कि यहाँ पे जब कंडीशन अराइज हो जाती है, कोई कंपनी आप देखो कि लोन लेती है अपने बिजनेस को रन करने के लिए, लेकिन मे बी वो बिजनेस आपका प्रॉफिट में जाए लॉस में जाए, जब प्रॉफिट में जाता है तो ठीक है, अगर लॉस में चला गया तो इन केस जो है वो अपने लोन को रिपेमेंट नहीं कर सकते। ओके, अब यहाँ पे आते हैं चैप्टर फाइव में, जो कि है prices and inflation. Global inflation की बात करें, इन्फ्लेशन मीन्स महंगाई। 2021 में इन्फ्लेशन जो है वो बहुत पिकअप में चला गया, यानी कि बहुत ही ज़्यादा महंगाई आ चुकी है। अभी भी आप देखो कि 2022 जनवरी के बाद हर एक सामान के दाम बढ़ चुकी है। इवन आप देखो सेकेंड फेज़ ऑफ कोविड के बाद ही बहुत ज़्यादा महंगाई आ चुकी थी। मुझे तो लगता है अभी से भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे महंगाई आते जा रहा है। तो ये जो हमारा पुशअप यहाँ पे इन्फ्लेशन है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन रिलेटेड आप देखो कि यहाँ पे स्पेंडिंग हुई है, साथ ही साथ आप देखो कि हर किसी को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है, तो इसलिए इस वजह से भी यहाँ पे ऐसी इन्फ्लेशन आई है। इंडियन इन्फ्लेशन की बात करें तो एवरेज हेडलाइन जो सीपीआई है, यहाँ पे कंबाइंड इन्फ्लेशन अगर देखें तो यहाँ पे 2021 से 22 के बीच में ये आपका 5.2% रहा है, जो कि इसके लास्ट ईयर कितना था तो 6.6% था। अब यहाँ पे आप देखो कि सीपीआई में आप देखोगे तो हेडलाइन इन्फ्लेशन होता है, कोर इन्फ्लेशन होता है। एक बार और आप लोग देख लो। अब एक बार डिफरेंस देख लीजिए डब्ल्यूपीआई और सीपीआई में। तो यहाँ पे डब्ल्यूपीआई it means कि होलसेल प्राइस इंडेक्स, यहाँ पे जो इंडेक्स मेज़र किया जाता है वो पूरी तरीके से होलसेलर होलसेलर के द्वारा गुड्स का क्या प्राइस यहाँ पे चार्ज किया जा रहा है उसको हम लोग मेज़र करते हैं डब्ल्यूपीआई से। सीपीआई में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे रिटेल प्राइस में कितना चेंज हुआ है। It means कि जो कंज्यूमर कंज्यूम कर रहे हैं और कंज्यूम करने के लिए जो यहाँ पे गुड्स और सर्विसेज को परचेज कर रहे हैं उसमें यहाँ पे कितनी चेंजेस आ रही है उसको मेजर किया जाता है। ठीक है, सीपीआई की बात करें तो सीपीआई मंथली बेसिस में और डब्ल्यूपीआई की बात करें तो यहाँ पे वीकली बेसिस में इसको मेजर किया जाता है। रिलीज़ होती है, यानी कि सीपीआई जो भी आप देखो मंथली बेसिस में और डब्ल्यूपीआई जो है वो वीकली बेसिस में। सीपीआई में दोनों आते हैं, गुड्स एंड सर्विसेज, ओके, और डब्ल्यूपीआई में सिर्फ गुड्स ही यहाँ पे काउंट होते हैं। तो पहले क्या था कि डब्ल्यूपीआई को फॉलो किया जाता था इन्फ्लेशन देखने के लिए, बट यहाँ पे सिर्फ गुड्स को ही यहाँ पे मेजर किया जाता है। सो that's why इसको रिप्लेस करके सीपीआई से अब हम लोग इन्फ्लेशन को मेजर करते हैं, जस्ट because क्योंकि यहाँ पे सर्विसेज को भी इंक्लूड किया गया है। सीपीआई की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे एट कैटेगरीज है प्रोडक्ट और सर्विसेज का। वहीं अगर डब्ल्यूपीआई की बात करें तो यहाँ पे primary articles, fuels, powers, manufactured goods सब आते हैं। बेस ईयर अगर आप देखोगे तो सीपीआई का यहाँ पे कैलेंडर ईयर है और फिनेंशियल ईयर है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि बेस ईयर 2016 हुआ है अभी सीपीआई का, और डब्ल्यूपीआई का तो 2011-12 है। और यहाँ पे आप देखो कि सीपीआई की अगर बात करें तो फाइनल स्टेज ऑफ इन्फ्लेशन को कैलकुलेट किया जाता है, और डब्ल्यूपीआई में क्या है कि इन्फ्लेशन जो कि फर्स्ट स्टेज में कितना इन्फ्लेशन है उस चीज़ को यहाँ पे आपका मेजर किया जाता है। ओके, तो ये बेसिक है जो कि आप ये समझो। बाकी अगर समझते हैं तो इन्फ्लेशन में आप देखो कि हेडलाइन इन्फ्लेशन, कोर इन्फ्लेशन होता है, बट यहाँ पे हेडलाइन इन्फ्लेशन जो होते हैं वो यहाँ पे सारे गुड्स का, यानी कि एक बास्केट के अंदर जितने भी गुड्स हैं उनकी वैल्यू में जो चेंजेस आई है उसको हम लोग हेडलाइन इन्फ्लेशन कहते हैं, और हेडलाइन इन्फ्लेशन को मेज़र किया जाता है सीपीआई से। वहीं अगर कोर इन्फ्लेशन की बात करें तो कोर इन्फ्लेशन में क्या है कि यहाँ पे आपका फूड और जो फ्यूल आइटम है इसको बाहर रखा गया है। हेडलाइन इन्फ्लेशन में सब आते हैं, ठीक है, हेडलाइन में जो कवर होता है वो सब होता है, लेकिन कोर में क्या होता है कि यहाँ पे फूड और फ्यूल आइटम्स को बाहर रखा गया है।
तो जो प्राइस है फूड और फ्यूल आइटम्स का वो फ्लक्चुएट करते रहता है। आप देखते हो आज तेल की प्राइस, पेट्रोल की प्राइस कुछ और है, कल कुछ और रहेगी। फूड में भी आप देखो कि ओनियन की प्राइस, प्राइस आज कुछ और है, कल को चढ़ के कुछ और हो जाती है। तो इसलिए इसमें बहुत फ्लक्चुएट होता है और इसमें जो है इन्फ्लेशन कंप्यूटेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम राइज होती है। That's why core inflation अगर देखना है तो इसमें फूड और फ्यूल आइटम्स बाहर रखा जाता है। तो जो हेडलाइन सीपीआई कंबाइंड इन्फ्लेशन है वो मॉडरेट है। अब रिटेल इन्फ्लेशन की बात करें तो यहाँ पे ये भी डिक्लाइन हुआ है क्योंकि फूड इन्फ्लेशन यहाँ पे ईज़ हो पाया। आप देखो कि अभी जितने भी खाने पीने के पदार्थ है उसके प्राइस में ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं देखने को मिला है। सप्लाई साइड मैनेजमेंट भी इफेक्टिव रहा। पूरे कोविड नाइन्टीन में कुछ बंद हो या ना हो, लेकिन जो सप्लाई साइड था वेजिटेबल्स ग्रेन का, ये कभी बंद नहीं हुआ। प्रोएक्टिव मेजर्स भी आप देखो कि लिया गया, जिससे कि जो पल्सेस और एडिबल ऑयल की जो प्राइस राइज होती थी उसको टैकल करने के लिए। साथ ही सेंट्रल एक्साइज में भी रिडक्शन हुआ है, सब्सिक्वेंट कट किया गया है जो वैल्यू एडेड टैक्स थी, जो वैट थी इसको भी हटाया गया। वैट क्या था, एक कंकरेंट नेचर था, क्योंकि हर एक प्रोडक्ट को, जैसे कि आप देखो कि अगर टोमेटो से टोमेटो केचप बनानी है तो उसके हर एक स्टेज पे टैक्स लगता था, तो इस चीज़ को भी हटाया गया है बहुत सारे स्टेट के द्वारा, जिसमें कि पेट्रोल और डीजल प्राइस भी थोड़ी कम हुई है। होलसेल इन्फ्लेशन की अगर हम लोग बात करें तो ये डब्ल्यू पी आई पे बेस्ड होता है, जो कि रेज हो चुका है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट तक। और ये इसलिए हुआ है क्योंकि आप देखो कि लो बेस है यहाँ पे प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में, इकोनॉमिक एक्टिविटी सही हुई है और इंटरनेशनल प्राइस जो क्रूड ऑयल का है वो बहुत शार्प इंक्रीज़ हो गया। साथ ही हाई फ्रेट कॉस्ट है, यानी कि जो मालगाड़ी की यहाँ पे कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से होलसेल प्राइस इंडेक्स भी यहाँ पे इंक्रीज़ हो गया। लेकिन अगर हम लोग डाइवर्जेंस देखें सी पी आई कंबाइंड और डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन में, तो डाइवर्जेंस है ये भी अपने पिक्ड में है, यानी कि nine point six percent point रहा है। और ये जो डाइवर्सन है इसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया जा रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा वेरिएशन है बेस इफेक्ट के कारण। साथ ही डिफरेंस देखने को मिला है जो यहाँ पे दो इंडाइसेस के स्कोप और कवरेज है, यानी कि डब्ल्यू पी आई और सी पी आई में। प्राइस कलेक्शन भी कह सकते हैं आप, कौन-कौन से आइटम कवर किए गए हैं इससे भी यहाँ पे पता चलता है। फाइन, अब देखते हैं कि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव क्या है सप्लाई साइड फैक्टर को मैनेज करने के लिए। तो सबसे पहले आप देखो कि प्रोडक्शन जो पैटर्न है उसमें चेंज लाना होगा, क्योंकि हमारा सप्लाई साइड जो है वो कहीं ना कहीं डिसरप्ट हो जाता है, लेकिन अभी तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी हम लोग को इसको मैनेज करना होगा। तो इसमें हम लोग प्रोडक्शन पैटर्न को थोड़ा चेंज कर सकते हैं। इंपोर्ट पॉलिसी पे ध्यान देना होगा कि हम लोग बहुत हद तक ज़्यादा जो है इंपोर्ट करते हैं, हम लोग को फोकस करना होगा सप्लाई को बढ़ाकर एक्सपोर्ट करने का। फोकस करना होगा ट्रांसपोर्टेशन में, स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर में, और वैसे जो कि पेरिशेबल कमोडिटीज़ है जो कि यहाँ पे ख़राब होने वाले, अगर कोई कमोडिटीज़ है, सब्जी है, साग है, तो ये ख़राब होते हैं, तो वैसे पेरिशेबल कमोडिटीज़ के लिए यहाँ पे स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, और फोकस भी करना होगा। नेक्स्ट आते हैं चैप्टर सिक्स जो कि है sustainable development and climate change. आप देखो इंडिया का ओवरऑल स्कोर अगर नीति आयोग के sustainable development goal India index और डैशबोर्ड में देखें तो ये काफ़ी इंप्रूव हुआ है। इंडिया आप देखो कि टेंथ लार्जेस्ट फॉरेस्ट एरिया है पूरे वर्ल्ड में। ट्वेंटी ट्वेंटी में इंडिया का रैंक जो था वो थर्ड था पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में, जिसमें कि हमारी फॉरेस्ट एरिया इंक्रीज़ हुई है दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार बीस में। दस साल में हम लोग ने अपने देश में जंगलों को इंक्रीज़ किया और इस हिसाब से हम लोग जो है थर्ड रैंक में आ चुके हैं।
2020 में बात करें तो फॉरेस्ट कवर जो है इंडिया का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का 24 परसेंट है। It means कि वर्ल्ड की अगर टोटल फॉरेस्ट एरिया देखें तो इसका दो परसेंट आपको इसी में देखने को मिलेगा। अब ऐसा क्या है, क्या क्या किया गया, आप देखो बहुत सारे स्टेप्स लिए गए हैं जिससे कि जो एयर पोल्यूशन है उसको कंट्रोल कर सके और मिनिमाइज़ कर सके। तो क्या क्या स्टेप्स इंडिया के द्वारा लिया गया? सबसे पहले जो भारत स्टेज फोर था उससे हम लोग जो है स्विच करके भारत स्टेज सिक्स में स्किप किए हम लोग यहाँ पे फाइव को, भारत स्टेज जो फाइव था उसको स्किप कर दिया जस्ट क्योंकि यहाँ पे आप देखो इससे जो इमिशन है वो कट डाउन होगा। साथ ही इमिशन नॉर्म्स भी हम लोग स्ट्रिंजेंट रखें जो cold waste thermal power plant है। साथ ही सिक्स वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स लेकर आए, वो भी सॉलिड वेस्ट के लिए, प्लास्टिक वेस्ट के लिए, ई वेस्ट के लिए, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जिसमें कि आपका यहाँ पे आ, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है, मोबाइल, लैपटॉप, लैपी, ये सब सब कुछ, बायोमेडिकल वेस्ट है, कंस्ट्रक्शन और डेमोलिशन वेस्ट है, हैजार्डियस वेस्ट है, तो इन सबको नोटिफाई किया गया है। एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग की बात करें तो ये मैनुअल भी और साथ ही साथ कंटिन्यूस जो मॉनिटरिंग स्टेशन है इसको भी यहाँ पे देख रहे हैं। साथ ही अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे नेशनल एयर मॉनिटरिंग प्रोग्राम को भी यहाँ पे एक्सपेंड किया गया है। मेजर डिसीजन देखिए जो कॉप ट्वेंटी सिक्स का लिया गया है ग्लासगो में, तो कॉप ट्वेंटी सिक्स जिसमें कि आउटकम्स यहाँ पे बहुत सारे पेंडिंग इश्यूज थे उसके आउटकम आउटकम्स को अडॉप्ट किया गया। और इसमें आप देखो कि पेरिस रूल बुक में जो कि एक प्रोसीजर है कि कैसे पेरिस एग्रीमेंट को इम्प्लीमेंट करना है, और इसमें मार्केट मैकेनिज्म भी है, ट्रांसपेरेंसी भी है, यहाँ पे आपको कॉमन टाइम फ्रेम भी देखने को मिलेगा। ओके, ग्लासगो अगर हम लोग क्लाइमेट पैक्ट की बात करें तो मेनली ये एम्फेसाइज करते हैं अडेप्टेशन के ऊपर कि कैसे हम लोग अडेप्ट करें, मिटिगेट करें, फाइनेंस करें, क्योंकि फ़ंड की भी ज़रूरत है तभी हम लोग एमिशन को कट डाउन कर पाएंगे। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। जैसे कि आप देखो थर्मल पावर प्लांट है, उसमें कई बार कहा गया है कि फ्लू गैस यहाँ पे डीसल्फराइजेशन हमने यूज़ करना होना करना चाहिए। एक टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू जो सल्फर डाइऑक्साइड की इमिशन बहुत ज़्यादा थर्मल पावर प्लांट से होती है वो कट डाउन हो पाएगा। कैपेसिटी बिल्डिंग करने की ज़रूरत है और जितनी लॉस और डैमेज हो रही है उसको एनालाइज करने की ज़रूरत है। ओके, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के फाइनेंस की अगर हम लोग बात करें तो मई 2021 में आरबीआई के द्वारा एक सस्टेनेबल फाइनेंस ग्रुप यहाँ पे सेटअप किया गया था। वो भी इसलिए कि जितनी भी रिस्क अराइज हो रही है यहाँ पे उससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम लोग कर सके और उसके लिए फाइनेंस हो। सबसे पहले जो है यहाँ पे आप देखो फंड की क्रंचेज होती है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हमारा जो कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा कहा गया है कि 2015 से लेकर ये 30 तक का है, तो 30 तक टोटल 17 गोल है जिससे कि हमें अचीव करनी है। अब एक बार और रिवाइज़ कर लेते हैं कि कौन कौन से यहाँ पे 17 गोल है। तो ये है 17 गोल, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और टाइम टू टाइम रिवाइज़ कीजिए, आपको याद हो जाएगी। फर्स्ट है नो पॉवर्टी, सेकंड है जीरो हंगर, थर्ड है good health and wellbeing, fourth है क्वालिटी एजुकेशन, फिफ्थ है जेंडर इक्वालिटी, सिक्स है clean water and sanitation, seven है affordable and clean energy, green energy, एट है decent work and economic growth, ninth है industry innovation and infrastructure, tenth है रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज़, इलेवेंथ है sustainable cities and communities, twelve है responsible consumption and production, thirteen है यहाँ पे क्लाइमेट एक्शन, फोर्टीन है यहाँ पे लाइफ बिलो वाटर, फिफ्टीन है लाइफ ऑन अर्थ, सिक्सटीन है पीस एंड जस्टिस एंड सेवनटीन है पार्टनरशिप फॉर द गोल. तो ये टोटल सेवनटीन गोल है जिसे कि हमें यहाँ पे ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करनी है और इसे हम लोग कहते हैं यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। अब यहाँ पे थोड़ी सी बात समझते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है। It means कि ऐसी डेवलपमेंट हमें करनी है जिससे कि हमारे आज के जितने जनरेशन हैं उनको सारी नेचुरल रिसोर्सेज प्रोवाइड हो सके, साथ ही आगे आने वाले जनरेशन के लिए भी हम लोग सारी सुख सुविधा को छोड़ के जाएं। ऐसा नहीं है कि सारी नेचुरल रिसोर्सेज को हम ही लोग जो है चटपट करके चले जाएं, ऐसा नहीं करना है। जनवरी 2021 में एक टास्क फोर्स यहाँ पे बनाई गई थी सस्टेनेबल फाइनेंस को लेकर, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के द्वारा इसको सेटअप किया गया था और वो देखने के लिए कि सस्टेनेबल तरीके से फाइनेंस रोड मैप कैसी होनी चाहिए। साथ ही एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोविंग नॉर्म्स भी है आरबीआई के, जो कि इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी कंपनीज़ के लिए है, अदर फर्म्स के लिए है कि वो यहाँ पे बाहर से भी कमर्शियल बोरोविंग कर सकते हैं। मई 2021 में सेबी के द्वारा न्यू सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग यहाँ पे इशू किया गया है, वो भी बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी और साथ ही साथ सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट के लिए, जिसमें क्या है कि आज के डेट में जो बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्टिंग है उसको रिप्लेस किया जाएगा और एक ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी लाई जाएगी यहाँ पे। ठीक है, इंडिया का इनिशिएटिव अगर हम लोग इंटरनेशनल स्टेज पे देखें तो एक लाइफ है, कहने का मतलब है कि लाइफस्टाइल फॉर इन्वायरमेंट। फिर आईएसए है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसकी ये एकमात्र ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी कि हेडक्वार्टर आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। अब ये आपके लिए क्वेश्चन है कि आपको बतानी है कि आईएसए की हेडक्वार्टर कहाँ है और आईएसए में आज के डेट में टोटल मेंबर ऑफ कंट्रीज़ कितने हैं। फिर उसके बाद सीडीआरआई है, coalition for disaster resilient infrastructure, ये आपको बताना है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इसे किस ईयर में लॉन्च किया गया था। फिर है leadership group for industry transition. Okay, अब आते हैं चैप्टर सेवन में, जो कि है agriculture and food management. Agriculture sector में आप देखोगे कि अच्छा खासा हमारा लास्ट टू इयर्स में ये आपका ग्रोथ हुआ है। It means कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन टू में एटीन परसेंट है और वहीं अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जीवीए का ग्रोथ जो है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट है, वहीं ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में थ्री पॉइंट नाइन परसेंट है, यानी कि ग्रोथ हमारी अच्छी हुई है। एमएसपी पॉलिसी जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ये भी यूज़ किया गया है कि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को हम लोग प्रमोट कर सकें। एमएसपी कहने का मतलब है कि यहाँ पे मान लीजिए कि जो पोटैटो है वो उसकी उपजाऊ हो चुकी है और उसकी मार्केट में प्राइस जो है यहाँ पे कुछ भी हो, लेकिन मार्केट तक जाने से पहले जैसे ही ये बोया जाता है उससे पहले सरकार यहाँ पे फिक्स कर देती है कि अगर ये आलू जो है वो आपके दुकान जितने भी शॉप है अगर उसमें नहीं बिकते हैं तो सरकार इसको टेन रुपीज़ पर केजी के हिसाब से परचेज़ कर लेगी। अब यहाँ पे किसानों के पास इतना तो रहता है कि चलो दस रुपीज़ पर केजी के हिसाब से इसे सरकार खरीद लेगी, तो उनके पास इतना हक होता है कि वो इससे डबल ट्रिपल दाम में जो है वो मार्केट में बेच सकते हैं अपने प्रॉफिट के लिए, जितना उनको लगता है कि उन्होंने यहाँ पे खर्च किया है। तो इसको कहते हैं एमएसपी, यानी कि मिनिमम तो सपोर्ट यहाँ पे सरकार के द्वारा प्राइस देना ही होगा।
जो शेयर है इरिगेटेड एरिया का यहाँ पे 49 परसेंट है, यानी कि टोटल जितना भी नेट शोन एरिया है उसका यहाँ पे कितनी इरिगेशन है तो ये आपका 49 परसेंट है। साथ ही सिचुएशन असेसमेंट सर्वे है, किस तरीके का सिचुएशन है उसको असेस किया जाता है, ये सर्वे आपका लाया गया, जिसमें कि फ्रेगमेंटेशन ऑफ लैंड होल्डिंग है, ये एक अल्टरनेट सोर्स कहा जा रहा है लाइव स्टॉक का, फिशरीज़ का और वेज लेबर का। एग्रीकल्चर और इसके अलाइड सेक्टर की बात करें, जैसे कि हॉर्टिकल्चर हो गया, यहाँ पे पोल्ट्री हो गई, तो यहाँ पे एनिमल हस्बेंड्री है, डेयरिंग है, फिशरीज़ है, ये सब में भी बहुत ज़्यादा हाई ग्रोथ देखने को मिला है। लाइव स्टॉक सेक्टर में तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सी ए जी आर का eight point one five percent तक जो है ओवर लास्ट फाइव ईयर में ये आपका ग्रोथ भी हुआ है। गवर्नमेंट के द्वारा फूड प्रोसेसिंग को भी फैसिलिटेट किया गया है और वो भी बहुत सारे मेजर्स लेके, जैसे कि सबसे पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप की गई है, ट्रांसपोर्टेशन को थोड़ा ईज़ किया गया है, सब्सिडाइज़ किया गया है कि ट्रांसपोर्टेशन सस्ती हो। साथ ही यहाँ पे जो माइक्रो फूड इंटरप्राइजेस है उसको फॉर्मलाइजेशन को यहाँ पे सपोर्ट किया गया है। इंडिया के द्वारा आप देख सकते हो कि one of the largest food management programme जो है पूरे वर्ल्ड में चलाया भी जाता है। तो ये भी याद रखना है कि हमारे यहाँ फूड की तो कमी नहीं है और उसी हिसाब से हम लोग दूसरे देश को भी यहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट आते हैं चैप्टर एट जो कि है इंडस्ट्री एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। ग्लोबल अगर इंडस्ट्री एक्टिविटी देखें तो ये यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी ज़्यादा डिसरप्ट हुआ है, क्योंकि बार बार लॉकडाउन लगते हैं और इंडस्ट्री ठप हो जाती है। लेकिन मेजर ग्रोथ अगर ट्रेंड देखें तो इंडस्ट्रियल सेक्टर ग्रोथ जो है वो इम्प्रूव हुई है इस साल में 22.9 परसेंट, ठीक है। और इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, आई I P है, जो कि यहाँ पे 17.4 परसेंट से ये आपका इंक्रीज़ हुआ है। मंथली अगर इंडेक्स देखें एट कोर इंडस्ट्रीज़ का तो ये भी आपका यहाँ पे ग्रो हुआ है। अब आपको बताना है कि एट कोर सेक्टर्स जो है वो कौन-कौन से हैं और ग्रोथ सेक्टर भी यहाँ पे सपोर्ट हो रही है, क्योंकि इकॉनमी आप देखो कि फेस मैनर पे अनलॉक हुई, वैक्सीनेशन यहाँ पे बहुत ही ह्यूज नंबर पे दिया जा रहा है। अब तो पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को भी यहाँ पे वैक्सीनेशन दी जा रही है। कंज्यूमर डिमांड यहाँ पे इंक्रीज़ हो गया है। साथ ही कंटिन्यूड पॉलिसी सपोर्ट है, जैसे कि आत्मनिर्भर भारत अभियान है, क्रेडिट एक्सेस यहाँ पे ईज़ हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है वो यहाँ पे बूस्ट होते जा रहा है। तो ये सारी रीजंस है जिसके वजह से हम लोग देख रहे हैं कि हाँ हमारी इंडस्ट्री सेक्टर्स जो है वो बूस्ट हो रही है। इंडियन कैपिटल अगर हम लोग रेलवे कैपिटल एक्सपेंडिचर देखें तो ये भी इंक्रीज़ हुआ है कि हम लोग रेलवे सेक्टर में भी कैपिटल को यहाँ पे खर्च कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा। साथ ही रोड कंस्ट्रक्शन तो बहुत ज़्यादा बढ़ा है, क्योंकि यहाँ पे आप देखो कि डे बाय डे यहाँ पे कनेक्टिविटी हमारी इंक्रीज़ हो रही है। फ्यूचर ग्रोथ फैक्टर अगर हम लोग देखें तो कहा जा रहा है कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में, साथ ही इंडस्ट्री सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में पी I L scheme लाया गया है, P L I scheme sorry, production linked incentives. अब ये क्या है, जितनी भी यहाँ पे प्रोडक्शन की जाएगी, मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी, तो उस हिसाब से सरकार के द्वारा इंसेंटिव्स दी जाएगी, यानी कि पैसे के रूप में यहाँ पे मदद किया जाएगा और कहा जाएगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करो। और यहाँ पे फोर्टीन चैम्पियन सेक्टर है, जैसे यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया जा रहा है फिजिकल लेवल पे भी और डिजिटल लेवल पे भी। जैसे आप देख सकते हो कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन भी है, नेशनल मोनेटाइजेशन प्लान है, स्ट्रक्चर और प्रोसीजरल रिफॉर्म लाने की बात की जा रही है हमारे टेलीकॉम सेक्टर में भी।
चैप्टर नाइन में आते हैं सर्विसेज है। ऐसा कहा जा रहा है कि इंडिया का जीडीपी का ओवर फिफ्टी परसेंट जो है वो सर्विस सेक्टर है, जो कि पूरी तरीके से रिकवर करता है और रिकवर किया भी है और जो लोकलाइज्ड लॉकडाउन है उसके कारण भी जो कि टेन पॉइंट एट परसेंट से ये ग्रो हुआ है। ये काफ़ी पेंडेमिक के कारण आप देखो सर्विस सेक्टर सबसे ज़्यादा वो सेक्टर है टर्शरी सेक्टर जो कि हमारा हिट हुआ है। और ये इंडिया का जीवीए में आप देखो इसकी शेयर जो है वो डिक्लाइन होती गई है। जीवीए और जीडीपी में क्या अंतर है? तो जीडीपी कहने का मतलब है कि एक फाइनेंशियल ईयर में total production of goods and services को हम लोग ऐड करते हैं। जीवीए में है कि यहाँ पे एक पर्टिकुलर सेक्टर्स का हम लोग देखते हैं कि कितना ग्रोथ हुआ है। जीवीए अगर हम लोग सर्विस का देखें, जो कि यहाँ पे प्री पेंडेमिक लेवल में ये क्रॉस कर चुका है और ओवरऑल जो सर्विस सेक्टर है जीवीए का, वो एक्सपेक्ट किया गया कि 8.2 परसेंट से ये आपका इंक्रीज़ हुआ है। कुछ सब सेक्टर्स भी है जो कि यहाँ पे काफ़ी इंपैक्ट हुए और जीवीए अगर हम लोग इस तरीके से कॉन्टैक्ट इंटेंसिव सेक्टर्स में देखें, जैसे ट्रेड है, ट्रांसपोर्ट है, तो अभी भी ये प्री पेंडेमिक लेवल से नीचे ही है। ओमिक्रॉन जिस तरीके से आपको देखो कि स्प्रेड हो रहा है तो ये अनसर्टिनिटी लेकर आया है कि आगे चल के क्या होगा। हाई फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर्स भी हैं। साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग देखें कि फर्स्ट हाफ जो 2021-2022 का था, तो सर्विस सेक्टर्स के द्वारा यहाँ पे कितना एफडीआई रिसीव हुआ, 16.7 बिलियन डॉलर तक का, जो कि हमारे टोटल एफडीआई इनफ्लोज का 54 परसेंट है। एफडीआई क्या होता है? इसे कहते हैं foreign direct investment. It means कि अगर कोई इन्वेस्टर्स है, कोई कंपनी है, अगर वो हमारे देश में किसी सेक्टर में आकर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, पैसा लगाना चाहते हैं, तो वो मोस्ट welcome है, आकर पैसा लगा सकते हैं। एफडीआई से आने वाले जो इन्वेस्टर्स हैं उनके पास दो ऑप्शन है। एक तो होता है यहाँ पे गवर्नमेंट रूट कि गवर्नमेंट से अप्रूवल लीजिए तब उस पर्टिकुलर सेक्टर्स में जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं। सेकंड होता है ऑटोमेटिक रूट कि अगर किसी इन्वेस्टर्स को लगता है कि किसी इस सेक्टर्स में पैसे लगाने चाहिए, इन्वेस्ट करना चाहिए, तो वो एकदम से ऑटोमेटिक रूट की तरफ से आ सकते हैं। सर्विस एक्सपोर्ट अगर हम लोग देखें तो ये सरपास हो गया है प्री पैंडमिक लेवल से, और इंडिया का शेयर अगर हम लोग वर्ल्ड की कमर्शियल सर्विस एक्सपोर्ट में देखें तो ये भी 4.1 परसेंट से इंक्रीज़ हो चुकी है। इंडिया अगर आप देखो तो थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोसिस्टम है पूरे वर्ल्ड में। It means कि यूएस और चाइना के बाद हमारा नंबर आता है जिसमें कि हम लोग स्टार्टअप्स पे ध्यान देते हैं। ओके, अगर न्यू रिकॉग्नाइज स्टार्टअप्स देखें तो ये भी इंक्रीज़ हो रहा है, यानी कि फोर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा ही है। कहाँ 2016-17 में ये 733 था, आज के डेट में आप देखो फोर्टीन फोर्टीन थाउजेंड से भी ज़्यादा हमारे देश में न्यू स्टार्टअप्स को रिकॉग्नाइज़ किया जा रहा है। 44 इंडियन स्टार्टअप्स है जिनके द्वारा यूनिकॉर्न स्टेटस यहाँ पे आपका अचीव किया गया है। साथ ही इंडिया की रैंकिंग अगर ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में देखें तो ये भी हमारा बढ़ता गया है। कहाँ 2015-16 में हमारा एटी फर्स्ट रैंक था और आज के डेट में 46 रैंक है, तो ये भी ध्यान रखना है। मेजर गवर्नमेंट रिफॉर्म्स भी लाया गया है सर्विस सेक्टर्स में, जैसे कि टेलीकॉम रेगुलेशंस को I T B P O sector से रिमूव कर दिया गया, स्पेस सेक्टर्स को ओपन किया गया है प्राइवेट प्लेयर्स के लिए, साथ ही ड्रोन रूल्स भी लाई गई हैं। मल्टी प्रोंग्ड यहाँ पे स्ट्रैटेजी है पोर्ट्स के लिए, शिपिंग के लिए और वाटरवेज के लिए। साथ ही जो पेटेंट एप्लीकेशन प्रोसीजर है उसमें रिफॉर्म भी किया गया है, जिससे कि जो प्रोसीजरल डिले है वो यहाँ पे ओवरकम हो सके। तो ये सारा काम किया जा रहा है, यानी कि पेटेंट देने के लिए, जैसे कि अगर किसी ने अपनी बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करके किसी भी चीज़ का अगर इनोवेशन किया है तो उसके लिए उनका हक बनता है और उनको 10 साल के लिए पेटेंट दिया जाता है कि आप जितना भी एनर्जी, टाइम, वेस्ट, मनी जो है इन्वेस्ट किया है उसका आप भरपाई कर सकते हो। तो यहाँ पे पेटेंट मिलने पे भी काफ़ी डिले होता है और काफ़ी कॉम्प्लेक्स यहाँ पे प्रोसीजर है। तो ये सारा यहाँ पे सर्विस सेक्टर में रिफॉर्म किया गया। चैप्टर टेन है social infrastructure and employment. Social infrastructure की बात करें, क्योंकि आप देखो जैसे पेंडेमिक आई है तो एक सेफ्टी नेट यहाँ पे वनरेबल सेगमेंट को प्रोवाइड करने की बात की गई है हमारे सोसाइटी में। और जो हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू है तो इसमें आपको पता है कि जो यहाँ पे जितने भी वनरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी थे उनकी हेल्थ पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है यहाँ पे हमारे पेंडेमिक से। इनिशिएटिव क्या क्या लिया गया है जिससे कि इस पेंडेमिक को हैंडल कर सके, तो सबसे पहले national Indian national Covid vaccination programme लाई गई है, जिसके तहत आप देखो कि वैक्सीनेशन प्रोसेस चलाया जा रहा है। बजटरी एलोकेशन है थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का, जिससे कि वैक्सीन को प्रोक्योर कर सके, साथ ही टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सके। आरोग्य सेतु ऐप आया था स्टार्टिंग में कि जैसे ये पता चलेगा कि आप कोविड नाइन्टीन पेशेंट के कांटेक्ट में आए हैं कि नहीं, आपकी क्या ट्रैवलिंग हिस्ट्री है, ईच एंड एवरीथिंग पता चलेगा। डिजिटल कोविन यहाँ पे टू पॉइंट ओ प्लेटफॉर्म लाया गया है। इनिशिएटिव है जिससे कि वैक्सीन हेजिटेंसी को हटाया जाए और हर घर दस्तक के थ्रू जो है वैक्सीनेशन यहाँ पे हर लोगों तक पहुँचाया जाए। एक्सपेंडिचर अगर हम लोग सोशल सर्विस में देखें, जैसे कि हेल्थ सेक्टर हो गया, एजुकेशन सेक्टर हो गया, तो ये भी बढ़ा है, सिक्स पॉइंट टू परसेंट से यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है। सॉरी, सिक्स पॉइंट टू परसेंट कहाँ टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन में था, आज के डेट में एट पॉइंट सिक्स परसेंट तक ये इंक्रीज़ हुआ है। हेल्थ और एजुकेशन में आउटकम्स देखें तो जैसे कि national family health survey five आया है, इससे बताया जा रहा है कि जो टोटल फर्टिलिटी रेट है ये यहाँ पे आपका कम हुआ है, यानी कि एक कपल के पास, एक फीमेल के पास कितने बच्चे, उन्होंने कितने बच्चे जो जन्म दिया। तो अब यहाँ पे बच्चे जन्म देने की भी जो यहाँ पे बात है, पहले आप देखो कि बहुत सारे बच्चे होते थे, वो अब यहाँ पे कम हो पा रहा है। साथ ही अगर हम लोग इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट देखें, यानी कि जो बच्चे जन्म लेते हैं उनसे पाँच साल तक बच्चों की कितनी मृत्यु होती है, तो ये भी कम हुआ है। अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट, यानी कि जो बच्चे यहाँ पे जन्म ली है और पाँच साल तक उनकी जो मृत्यु होती है वो भी कम हुआ है। साथ ही इम्प्रूवमेंट अगर सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में देखें तो ये आपका स्कूल इनरोलमेंट के साथ इंक्रीज़ हुआ है, साथ ही स्कूल ड्रॉप आउट यहाँ पे कम हुआ है, ये बताई जा रही है। यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अब स्कूल जा रहे हैं और जो बच्चे स्कूल जाते थे वो स्कूल नहीं छोड़ रहे हैं। जल जीवन मिशन के थ्रू 83 डिस्ट्रिक्ट है जो कि यहाँ पे हर घर जल, यानी कि यहाँ पे हर घर तक जल तक पहुँचाया गया है, टैप वाटर पहुँचाया गया है, ऐसे यहाँ पे 83 डिस्ट्रिक्ट है। एम्प्लॉयमेंट की बात करें, रोजगार की बात, तो इकोनॉमिक जैसे रिवाइव कर रहा है तो एम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर्स जो है ये भी बाउंस बैक हो रहा है। अब यहाँ पे पता नहीं किस हिसाब से बाउंस बैक लिखा है, मुझे तो ऐसा लग नहीं रहा है। कंटिन्यूड यहाँ पे फॉर्मलाइजेशन है जॉब का, यानी कि E P F O data के हिसाब से बताया जा रहा है कि जो जॉब है वो यहाँ पे फॉर्मलाइज हो रहा है। फंड वगैरह भी इंक्रीज़ किया गया है मनरेगा में, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, जिसमें कि हंड्रेड डेज़ की यहाँ पे गारंटी की जाती है और यहाँ पे फंड एलोकेट किया गया है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे यहाँ आपका जॉब भी मिला है। इम्प्रूवमेंट की गई है फॉर्मल वोकेशनल और ट्रेनिंग, जो टेक्निकल ट्रेनिंग है उसमें भी।
चैप्टर इलेवन की बात करें तो tracking development through satellite image and यहाँ पे कार्टोग्राफी है। तो जैसे कि आप देखो कि यहाँ पे न्यू फॉर्म्स ऑफ डेटा को इसके यूज़ के यूज़ को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया है। साथ ही इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको भी ट्रैक किया जा रहा है और उसके डेवलपमेंट को भी ट्रैक किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम लोग जियो स्पेशल डेटा और जो कार्टोग्राफिक यहाँ पे टेक्नो टेक्नोलॉजी है, टेक्निक है, इन सबको हम लोग यूज़ किए। इट मीन्स कि ट्रैक करने के लिए, कंपेयर करने के लिए और लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट करने के लिए। अब यहाँ पे अगर हम लोग बेनिफिट देखें कि जियो स्पेशल डेटा का बेनिफिट क्या है, तो देखिए किसी भी एरिया को यहाँ पे अगर उसका इमेज लिया जाता है तो लोकेशन, उस लोकेशन का इमेज लिया जाता है विद प्रॉपर टाइमिंग वगैरह सब कुछ। तो इससे क्या होता है कि उस जोग्राफिकल लोकेशन का जब इमेज लिया जाता है तो इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो पाता है कि बेटर समझ पाते हैं कि हाँ आ, क्या ट्रेंड्स चल रहा है, क्या रिलेशनशिप है, किस तरीके का पैटर्न है। अब मेजर ऑब्जर्वेशन आप यहाँ पे देख सकते हो कि नेशनल हाईवे नेटवर्क लेंथ कितना था, अब कितना है और कितना ट्रेंड है। साथ ही नंबर ऑफ ऑपरेशनलाइज्ड एयरपोर्ट कितने हैं हमारे देश में और मोर देन डबल जो है ये हो चुका है। कमर्शियल बैंक ब्रांचेस कितने हैं और ये आपका जो है कितना यहाँ टाइम से इंक्रीज़ हुआ है। नेट शोन एरिया कितने हैं और ये कितना आपका ग्रो हुआ है। तो ये सारी डेटा है जो कि यहाँ पे कट टू कट आपका दिया गया है। तो गाइज़ इस हिसाब से हमारी जो इस बार की Economic Survey है इसका ये आपका highlights है। अब इसमें जब ये सर्वे यहाँ पे समरी आ जाएगी विजन आइज़ की तो मैं उसे भी डील करूँगी। और इसके लिए एक छोटी सी और न्यूज़ है कि अगर आप लोग को विजन आइज़ की टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करनी है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो ईमेल आईडी है वहाँ पे मेल कर कर आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। बहुत सारे टेस्ट, फाइव टेस्ट कंप्लीट हो गए हैं, अभी बहुत सारे टेस्ट आने बाकी हैं। तो आपको जितने भी मुझे टाइम लगती है, मुझे जब टाइम मिलती है तो मैं जल्दी जल्दी आपको टेस्ट प्रोवाइड करती हूँ। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ कल। अगर आपको ये highlights अच्छे लगे हैं तो इसके लिए आप लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपको अगर कोई भी डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलती हूँ कल इसी टाइम पे, आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।